दोस्तों, आज 23 जून 2024 इतवार का दिन है। आज से कतर में पूरे डिपार्टमेंट पहले की तरह ओपन हो चुके हैं। ईद की छुट्टी ख़त्म हो चुकी है। इस वीडियो में हम आप लोगों के कुछ कमेंट का रिप्लाई देने वाले हैं। अगर इस वीडियो में आप लोगों की तरफ से अच्छा रिस्पांस मिलता है तो इस तरह की क्यू एन ए वीडियो हम और भी बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज का हम पहला सवाल लेते हैं। आज के पहले सवाल में आप में से किसी भाई ने यहाँ पर पूछा है, कतर में एग्रीमेंट पर दस्तखत कर दिया हूँ तो कंपनी चेंज कर सकते हैं या नहीं, बता दीजिएगा, बहुत मेहरबानी होगी। कतर में आईडी बनने के बाद में आप किसी वक्त भी ऑनलाइन चेंज करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बस ये है कि आपकी पुरानी कंपनी की तरफ से अप्रूवल चाहिए। अगर पुरानी कंपनी ओके कर देती है तो आप चेंज ले सकते हैं। अगर पुरानी कंपनी वाले रिजेक्ट कर देते हैं तो फिर आपको चेंज नहीं मिलेगा। आपने जो भाई यहाँ पर सवाल किया है, उम्मीद करता हूँ आपको जवाब मिल गया होगा। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों से एक सवाल करना चाहता हूँ, कमेंट बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा। अभी जो पिछले कुछ महीना से चेंज में नया रूल आया है, तो ये रूल सही है या ये कि इससे पहले वाला रूल ठीक था? दोनों में से आसान कौन है? ये आसान है या ये कि पहले वाला आसान था? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगला जो सवाल है ये भी कंपनी चेंज ही के बारे में है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाई मैं न्यू कतर में आया हूँ, तीन मंथ हो गया है, अभी तक मेरा आईडी नहीं आया है, कंपनी चेंज हो सकता है या नहीं? इस भाई को अभी कतर में सिर्फ तीन महीना हुए हैं, लेकिन कंपनी चेंज के बारे में अभी से सोचने लगे हैं। तो यहाँ पर इस भाई को मैं कहना चाहूँगा कि ऐसा ना हो कि आप चेंज करने के चक्कर में आपको कंपनी वाला घर भेज दे। जिस कंपनी ने आपको इतना पैसा लगा करके वीज़ा दे करके आपको बुलाया है, वो आपको आसानी से कैसे चेंज देगा दूसरी कंपनी में। आपने यहाँ पर बताया है कि आपका अभी कतर आईडी भी नहीं बना है, तो इस हिसाब से चेंज करना और भी मुश्किल है। अगर कतर आईडी बन भी जाए, आप ऑनलाइन में चेंज करने के लिए अप्लाई करेंगे तो एक अप्रूवल मैसेज आपकी पुरानी कंपनी को जाएगा कि फला बंदा आपकी कंपनी से चेंज होकर के दूसरी कंपनी में जाना चाहता है, आप इसको ओके करते हैं या नहीं करते हैं। तो आपने यहाँ पर बताया है कि आपको सिर्फ तीन महीना हुआ है, तो आपकी कंपनी कभी भी इसके लिए ओके नहीं करेगी। बस इतना कहना चाहूँगा कि अभी आपको सिर्फ तीन महीना हुए हैं, आप दिल लगा करके पुरानी कंपनी में काम कीजिए। ऐसा ना हो कि आपकी एक्टिविटी देख करके कंपनी वाला जो है गुस्सा होकर के आपको घर भेज दे। दोस्तों, अगला जो सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक भाई ने कहा है कि ये सऊदी रिटर्न है और ये कतर में हाउस ड्राइवर में आना चाहते हैं, तो ये मुझसे पूछ रहे हैं कि कैसे आऊँ, कहाँ से आ सकता हूँ। तो दोस्तों, इसका जवाब यह है कि आप में से जो लोग भी कतर आने के बारे में सोचते हैं तो ऐसे सारे लोगों के लिए जवाब होगा वो ये कि अगर आपका कोई रिलेटिव आदमी कतर में रहता है तो सबसे पहले उससे बात कीजिए वीज़ा के लिए। अगर आपका कोई भी रिलेटिव आदमी कतर में नहीं रहता है तो फिर आप किसी मेन पावर से कांटेक्ट करके जा सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा कि अभी कतर में काम बहुत कम है, इसीलिए मेरे ख्याल से आप अभी कतर मत जाएं। अगर हो सके तो सऊदी अरब जाने की कोशिश करें या ये कि यूएई जाने की कोशिश करें। कतर फ्री वीज़ा लेकर के जाने वालों के लिए मैं तो ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको एक रियाल भी वीज़ा का पैसा नहीं लग रहा है तो आप फ्री वीज़ा में कतर मत जाएं। दोस्तों आज का जो अगला सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस भाई ने कहा है कि मुल्क जाने के बाद में अगर कतर आईडी ख़त्म हो जाए तो फिर वापस आ सकते हैं या नहीं। बिल्कुल वापस आ सकते हैं, लेकिन यह है कि आपके वीज़ा निकालने से पहले पहले आपका कतर आईडी कैंसिल होना चाहिए, या तो कंपनी वाला खुद कैंसिल करे या ये कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि कतर आईडी एक्सपायर होने के बाद में खुद ब खुद कैंसिल हो जाता है, सिस्टम उसको कैंसिल कर देता है। जब तक आपका कतर आईडी सिस्टम में शो करता रहेगा, एक्सपायर होगा लेकिन वो कैंसिल नहीं होगा, तो कैंसिल न होने की सूरत में आपको न्यू वीज़ा के लिए दिक्कत और प्रॉब्लम हो सकता है, आपको साल दो साल वेट भी करना पड़ सकता है। दोस्तों आज का जो लास्ट सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने पूछा है कि मेरा पासपोर्ट कंपनी ने रख लिया है, मांगने पर नहीं दे रहा है तो क्या करें। दोस्तों कतर में कंपनी को अलाउ नहीं है कि वो अपने वर्कर का पासपोर्ट रखे, लेकिन कुछ कंपनी वाले ऐसे ढीठ होते हैं कि इस रूल को फॉलो नहीं करते हुए ज़बरदस्ती अपने वर्कर का पासपोर्ट अपने पास में रखते हैं। तो ऐसी कंपनियों के खिलाफ में आप यही कर सकते हैं, अगर आप फाइनल एग्जिट जाना चाहते हैं या अगर आपको पासपोर्ट की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, वैसे ही आप अपने पास में रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को सजेशन देना चाहूँगा। अगरचे कंपनी वाले कतर के रूल को वायलेट करते हैं, लेकिन थोड़ा आप ही लोगों को मैनेज करना होगा, क्योंकि अगर आप लेबर कोर्ट में कंप्लेन करते हैं तो कंप्लेन करने के बाद में बहुत ज़्यादा चांस है कि इस केस को अगर आप जीत भी जाते हैं तो हो सकता है कि कंपनी वाले आपको अपने पास में नहीं रखेंगे। केस करने की वजह से बहुत ज़्यादा चांस है कि कंपनी वाले आपको घर भेज देंगे। तो इसीलिए सोच समझ कर कंप्लेन करें। अगर आप यही चाहते हैं कि पासपोर्ट मेरे ही पास हो तो लास्ट ऑप्शन यही है कि आप लेबर कोर्ट में कंप्लेन करें कि कंपनी ने मेरा पासपोर्ट ले लिया है और कंपनी वाले मुझे पासपोर्ट नहीं दे रहे हैं। इसका जो है लास्ट सॉल्यूशन यही है, लेकिन इसका जो है आगे रिजल्ट क्या निकल सकता है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। इसीलिए जो कुछ करना है सोच समझ कर करें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। आपके लाइक करने से हमें ऐसा महसूस होता है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है। इससे क्या है कि दूसरी वीडियो की तैयारी के लिए हमें हिम्मत और हौसला मिलता है। आप में से जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया।